जय हिंद friend, class tenth U P board के सभी छात्रों को जय हिंद। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों की बोर्ड परीक्षाएं बिल्कुल ही नज़दीक हैं और आपका सबसे पहले पेपर हिंदी का ही होता है। तो यहाँ पर आप आज हम आप लोगों को बताएंगे कि आपको बोर्ड परीक्षा में क्या काम करने हैं और क्या काम नहीं करने हैं, ताकि आपका जो हिंदी का स्कोर है वो काफ़ी हद तक आपका सिक्सटी फाइव प्लस रहे। तो यहाँ पर आज आज हम आपको बताएंगे कि आपको यहाँ पर कॉपी को कैसे लिखना है और जो हमारे निबंध होते हैं निबंध को कैसे लिखना है और आपको अपनी कॉपी में क्वेश्चन आंसर किस प्रकार से डालने हैं और आपको कितना कितना लिखना होगा, आपको सारा कुछ बताएंगे। और आपको ये भी बताएंगे आपको निबंध किस प्रकार से लिखें ताकि आपको निबंध में पूरे पूरे मार्क्स मिल जाएं। तो यहाँ पर आप इन सभी बातों के उत्तर वीडियो के क्वेश्चन के साथ साथ ही पाएंगे, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखेंगे ताकि आप कोई भी प्रश्न का उत्तर ना छूट जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बोर्ड परीक्षा में आप लोगों को कॉपी दी जाएगी, तो आप कॉपी पहले देख लेंगे कि हमारी कॉपी पूर्णतया रूप से सही है या नहीं है। ये आप कॉपी का सबसे पहले पूरी कॉपी देखेंगे हमारी पूरी कॉपी पूर्णतया रूप से सही है कि नहीं है, और ये भी देखें कहीं पर हमारी कॉपी कोई फटी तो नहीं है। तो यहाँ पर ये आप खुद से चेक करेंगे। फिर आप अपनी कॉपी का पहला पृष्ठ डॉट पेन के माध्यम से भरना होगा। डॉट पेन आप अपने साथ ले जाएंगे, उसको आपको कॉपी का पहला पृष्ठ जो कि आपका रोल नंबर, नाम, परीक्षा का दिनांक, विषय, वो आपको जो फिल करना होता है वो आपको काफ़ी ध्यानपूर्वक फिल करना होगा ताकि आपकी उसमें कोई गलती ना हो। इस काम को आप बड़े चाव से करेंगे, इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपका पहला प्रश्न है वो जो कॉपी चेक करता है वो आपका पहला प्रश्न देखकर ही अनुमान करता है कि छात्र किस प्रकार का होगा। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे तरीके से भरना होगा। फिर आपको और आपको साथ साथ में O O O M R sheet भरने के लिए आपको साथ में ब्लू या ब्लैक बाल पेन ले जाना है ताकि आपके गोले भरने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय खर्च ना हो। तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर आप दूसरी बात ये होगी कि आपको जो पहला हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, ये आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन फुल में फुल यानी कि पूरे सही होने चाहिए। आप किसी भी तरीके से इसको पूरा पूरा सही करने का प्रयास करेंगे। बोर्ड परीक्षा में ये आपका जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं वो आपका स्कोर इंक्रीजिंग करेंगे। तो यहाँ पर आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के सभी क्वेश्चन आपको सही करने होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि ओ एम आर वाले आपको क्वेश्चन पहले यहाँ पर दिखा रहे हैं, आपको किस तरीके के क्वेश्चन आपको वहाँ पर करना होगा। तो जैसा कि आपको आपको बोर्ड बोर्ड परीक्षा में आपको बोर्ड की कॉपी मिल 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 चुकी होगी। वहाँ पर आपको क्या करना होगा, पहला प्रश्न आपका फिल हो गया होगा। इसके बाद आपको क्या करना, आपको पन्ना को पलटाना है यानी कि दूसरे पेज पर आना होगा। वहाँ पर आपको स्केच से ऐसी इस प्रकार से लाइन खींच देनी है और इधर साइड भी आपको स्केच से लाइन खींच देनी है। इसके बाद आपका पहला क्वेश्चन तो आपका ओ एम आर शीट पर हो जाता है। फिर आपको अपनी कॉपी पर डाल देना प्रश्न संख्या नंबर दो, क्या डाल देना प्रश्न संख्या नंबर दो। तो यहाँ पर जो हमारा सेकेंड प्रश्न होगा उसका आपको यहाँ पर उत्तर लिखना होगा। ये आपका उतना काम कर देंगे तो हम वीडियो को पहले ओ एम आर शीट पर वाला काम बता रहे हैं। तो यहाँ पर आप सबसे पहले जो क्वेश्चन देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, तो यहाँ पर कह रहा है कि रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक थे। तो यहाँ पर हमारा पूछ रहा है रामचंद्र शुक्ल जी थे वो किस युग के लेखक थे। तो ये हमारा क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा शुल्क युग के लेखक थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर कह रहा है कि गबन की विधा क्या है। तो यहाँ पर हमारी गबन की विधा क्या होगी, वो हमारी ये उपन्यास क्या होगी, उपन्यास, जो कि हमारा मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखा गया उपन्यास है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है यहाँ पर कंकाल के लेखक कौन है। कंकाल के लेखक कौन है हमारे, वो हमारे जयशंकर प्रसाद जी। कौन है, जयशंकर प्रसाद हमारे कंकाल के लेखक हैं। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर कह रहा है कि कलम का सिपाही कृति है, यानी कि कलम का सिपाही के लेखक कौन है। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा अमृत राय। क्या होगा सही जवाब, अमृत राय। तो आपको अपनी ओ एम आर सीट पर प्रश्न नंबर चार जो चार गोले होंगे वहाँ आपको आपको डी वाला गोला ऐसे ऐसे रंग देना होगा। इसके बाद question number five, question number five यहाँ पर कह रहा है शुल्क युग की समयावधि है। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ अड़तीस हमारा इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर कह रहा है कि साकेत की रचना है, यानी कि साकेत किस लेखक की रचना है। ये क्वेश्चन हमारा वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर हमारा जो इसका आंसर होगा वो हमारा होगा मैथिली शरण गुप्त। क्या होगा, मैथिली शरण गुप्त। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर कह रहा है महादेवी वर्मा कवित्री हैं, यानी कि महादेवी वर्मा किस युग की कवित्री हैं। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा छायावाद युग की हमारी महादेवी वर्मा जी कवि हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर कह रहा है गंगा लहरी किस लेखक की रचना है। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए पद्माकर की रचना किसकी है, पद्मा पद्माकर जी की रचना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर कह रहा है आधुनिक काल की समय सीमा है। ये क्वेश्चन हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना होगा। यहाँ पर कह रहा है आधुनिक काल की समय सीमा है, तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा अठारह सौ तैंतालीस से अब तक हमारा इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर कह रहा है कि महादेवी वर्मा की रचना नहीं है, इसमें कौन सी रचना है जो महादेवी वर्मा द्वारा नहीं लिखी गई है। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा युगांत। क्या होगा, युगांत हमारी किसकी रचना है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा कि युगांत किस लेखक की रचना है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पर कह रहा है कि हास्य रस का स्थायी भाव है। यहाँ पर सभी छात्रों का पता होगा कि हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है, हास्य क्या होता है, हास्य। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यहाँ पर कह रहा है पीपर पात सरिस मंडोला उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। यहाँ पर पूछ रहा है इसमें कौन सा अलंकार है। यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा, उपमा अलंकार। कौन सा अलंकार, उपमा अलंकार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सोरठा छंद में कितने स्टेप होते हैं, यानी कितने चरण होते हैं। यहाँ पर क्या पूछ रहा है, कितने चरण होते हैं। तो यहाँ पर आंसर का कितना होगा, यहाँ पर हमारा आंसर होगा चार। कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं। इसके बाद कह रहा है question number fourteen, question number fourteen यहाँ पर कह रहा है उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग होगा। यहाँ पर जो हमारा शब्द है उपदेश, क्या है, उपदेश। यहाँ पर आपको क्या छांटना है, उपसर्ग आपको छांटना होगा। तो यहाँ पर हमारा उपसर्ग क्या होगा, वो हमारा होगा यहाँ पर उप, क्या होगा, उप हमारा इसका उपसर्ग होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है प्रत्यय के भेद होते हैं, यानी कि प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा दो। कितने प्रकार के होते हैं, दो, उपसर्ग और प्रत्यय हमारे कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार कर होते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यहाँ पर कह रहा है कि हानि और लाभ में कौन सा समास होगा। यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब क्या होगा, द्वंद्व समास। कौन सा समास होगा, द्वंद्व समास होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मछली का पर्यायवाची होगा। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा मीन। क्या होगा, सही जवाब होगा मीन, हमारा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पर कह रहा है कि यद्यपि में कौन सी संधि है। पूछ रहा है कि यद्यपि में कौन सी संधि होगी, यहाँ पर हमारी दीर्घ संधि होगी। कौन सी संधि, दीर्घ संधि होगी। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि मधु शब्द का द्वितीया विभक्ति बहुवचन रूप है। तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा मधु शब्द का द्वितीया विभक्ति बहुवचन रूप है। तो यहाँ पर क्या होगा, मधुनी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पर कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पठेताम पठेताम धातु का वचन एवं पुरुष है। यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रथम पुरुष द्वितीय वचन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद आप अपनी बोर्ड परीक्षा की कॉपी खोल लेंगे, वहाँ पर डाल देंगे प्रश्न संख्या नंबर एक। यहाँ पर आपको डाल देना, ऊपर ये भी लिख देना है, खंड बा भी लिख देना है। आप अपनी बोर्ड परीक्षा कॉपी में डालेंगे प्रश्न संख्या नंबर वन डाल देना है। इसके बाद अपनी कॉपी में जहाँ पे आपने तो आपको ये कॉपी मिली थी ये आपकी बोर्ड एग्जाम की, यहाँ पर आपको नीचे लिखना होगा। आपने यहाँ लिख दिया होगा प्रश्न संख्या नंबर एक लिख दिया हो गया। इसके नीचे आप ब्लैक पेन से सॉरी ब्लैक स्केच से अंडरलाइन कर देंगे। फिर आप यहाँ लिखेंगे हिंट, क्या लिखेंगे, हिंट लिखेंगे। फिर आपको आज से डॉट डॉट कर कर आज लिखेंगे, हम लिखेंगे, फिर डॉट डॉट का चिन्ह लगाकर आपको यहाँ तक लिख देंगे रखेगा, आप लिख देंगे यहाँ पर रखेगा। ऐसे कर कर फिर आपको जो पहला प्रश्न पूछा गया उत्तर वन, यहाँ डाल देंगे वन, उसका आप उत्तर लिख देंगे। ऐसे आपको करना होगा, उत्तर सेकंड डालकर उसका आपको उत्तर सेकंड लिख देना होगा। ऐसे आपको करना होगा।
तो यहाँ पर आपको हम सभी प्रश्नों के उत्तर बता दे रहे हैं। यहाँ पर कह रहा है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, यानी कि आपको पता करना होगा ये किस पाठ से लिया गया और किसके कौन से लेखक होंगे। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना होगा, इसका इसका संदर्भ लिखना होगा। तो आप संदर्भ कैसे लिखेंगे, उपयुक्त गद्यांश उपयुक्त गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक भारतीय संस्कृति, किस पाठ से लिया गया है, भारतीय संस्कृति, भारतीय भारतीय संस्कृति से लिया गया है। और हमारे इसके लेखक कौन है, इसके हमारे लेखक हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लेखक कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हमारे इसके लेखक हैं। यहाँ पर आपको इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, आप इसका संदर्भ लिखेंगे उपयुक्त गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी पाठ्य पुस्तक हिंदी के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक जिसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। तो आपको इतना ही लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेकंड कह रहा है कि आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करनी, यानी जहाँ पर जो रेखा खींची है जहाँ पर आपको इतनी कि अपने शब्दों में इसकी व्याख्या कर देनी, वही हमारी रेखांकित अंश की व्याख्या कहलाती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर कह रहा है कि लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व किस प्रकार से आज भी कायम है। तो आप इसको पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको इसका इसका आंसर सटीक रूप से मिल जाएगा। आपको फिर उसी सब उसी आंसर को आपको अपने शब्दों में लिख देना है, तो ये आपका आंसर हो जाता है। इसको अगर आपको नहीं आता है तो आप ये वाला भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपको और में दिया गया है वो आप कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर हमारा आपको जो गद्यांश दिया, आप गद्यांश को पढ़ेंगे तो यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न कह रहा है उपयुक्त गद्यांश की आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होगी, यानी कि बताना होगा कि किस पाठ से लिया गया। ये हमारा लिया गया मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके हमारे जो लेखक हैं वो हमारे रामचंद्र शुक्ल जी हैं। कौन है? रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो यहाँ पर आपको जो इसका संदर्भ लिखना होगा, आपको लिखना होगा उपरोक्त गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक doctor Rajendra doctor doctor Ramchandra Shukla ji हैं। डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल जी हैं। आपको इतना लिख देना होगा। फिर इसके बाद यहाँ पर कह रहे हैं कि आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, यानी कि आपको जब पैराग्राफ में आपको अंडरलाइन दी गई है आपको उसी को पढ़ना होगा और अपने शब्दों में यहाँ पर उसकी व्याख्या कर देनी है। इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होते हैं। तो आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे, आपको इसका आंसर इसमें सटीक रूप से मिल जाएगा। फिर आप उसी को अपने शब्दों में इसका आंसर लिख देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। आपको इस तरीके से लिखना होगा। इसके बाद आप अपनी बोर्ड परीक्षा में नए पेज से, जैसे आपकी ये कॉपी है, आप नए पेज से लिखेंगे प्रश्न संख्या नंबर दो। फिर आप यहाँ आपकी लाइन खींची होगी, आप यहाँ लिखेंगे हिंट, यहाँ पर आपकी लाइन खींची होगी, यहाँ हिंट लिखेंगे, आपको गद्यांश आपको उतार देना, निर्गुण डॉट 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 अभिलाषी, और लास्ट में ऐसे लिख देना है। यहाँ पर नंबर वन डाल देना है। फिर आप क्वेश्चन नंबर टू का सभी हल कर देंगे, क्वेश्चन नंबर पार्ट सेकंड डालकर उसको भी हल कर देंगे। इस तरीके से आपको लिखना होगा। तो यहाँ पर जैसा कि आप पूरा पढ़ेंगे पैराग्राफ को, फिर आपको उसके आंसर देने होंगे। तो जैसा कि यहाँ पर आपसे पहला पूछ रहा है कि उपरोक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, यानी कि जो हमारा पद्यांश है वो किस पाठ से लिया गया, उसके लेखक कौन है। तो यहाँ पर जो हमारा इसका पाठ का है ये हमारा किस पाठ से लिया गया, ये हमारा पाठ लिया गया पद नामक पाठ से लिया गया, जिसके लेखक हमारे सूरदास जी हैं। कौन है लेखक हमारे? सूरदास जी हमारे इसके लेखक हैं। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि आपको इसका संदर्भ लिखना है, तो आप कैसे लिखेंगे? उपरोक्त पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक पद नामक पाठ से लिया गया, जिसके लेखक हमारे सूरदास जी हैं। बस आपको इतना ही लिख देना है, इससे ज़्यादा नहीं लिखना होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड यहाँ पर कह रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या के लिए। तो यहाँ पर आपको जहाँ पर रेखा खींची दिख रही है नीचे आपको इसको पढ़ना होगा, फिर सोचेंगे, फिर आपको उन्हीं शब्दों को आपको अपने भावों में लिख देना होगा, तो आपकी रेखांकित अंश की व्याख्या हो जाती है। और आपको थोड़ा सा बड़ा चढ़ा कर भी लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्ड कह रहा है कि मधुकर शब्द का क्या अर्थ है, आप इसको लिखने का प्रयास करेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अथवा में कह रहा है, अथवा में यहाँ पर आपसे कह रहा है कि अगर आपको ऊपर वाला नहीं आता तो आप नीचे वाला भी कर सकते हैं। तो आप इसको पद्यांश को पढ़ेंगे अच्छे तरीके से। यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन पूछ रहा है उपरोक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, यानी कि आपसे पूछ रहा है कि जो हमारा पाठ जो संदर्भ है, यानी जो हमारा ये पद्यांश है वो किस पाठ से लिया गया है, तो आपको ये बताना होगा। तो यहाँ पर जो हमारा ये पाठ लिया गया है वो हमारा पाठ लिया गया है स्वदेश प्रेम। किस पाठ से लिया गया है? स्वदेश प्रेम नामक पाठ से हमारा ये लेसन लिया गया, स्वदेश प्रेम नामक पाठ से लिया गया, जिसके हमारे लेखक कौन है? राम नरेश त्रिपाठी जी हमारे इसके लेखक हैं। कौन है? राम नरेश त्रिपाठी। यहाँ पर आपको क्या लिखना होगा? उपरोक्त पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक पाठ्य पुस्तक स्वदेश प्रेम नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। तो बस आपको इतना ही लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकंड करा है रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है। तो यहाँ आपको क्या करना होगा, जहाँ पर आपको रेखांकित अंश दिख रही है, अगुणित बार बार सुन चुका है नभ जिनका विजय घोष गर्जन, तो आपको इस शब्द को अपने शब्दों में लिख देना होगा जो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर आपको वही शब्द लिख देने और आपको व्याख्या हो जाएगी। इसके क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्ड कह रहा है कि उपरोक्त पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है। यहाँ पर हमारा पता है कि वीरों की महिमा का वर्णन किया गया है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड आप अपनी कॉपी में डालें। क्वेश्चन नंबर थर्ड, जैसे कि आपकी कॉपी है, ये लाइनें खींची हैं, आप डालेंगे प्रश्न संख्या नंबर थर्ड डाल देंगे, अंडरलाइन कर देंगे। यहाँ पर आप लिखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पर आपको उसका आंसर यहाँ पे लिखेंगे हिंट, फिर आप लिखेंगे ऐसा नगरी डॉट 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 कारिता, आपको इसको लिख देना होगा। फिर आप इसका हल करेंगे। यहाँ पर लिखा है हिंदी में अनुवाद, फिर आप उसको कॉपी में थी, आपने यहाँ पे हिंट लिखा था, हिंट आप नीचे लिखेंगे हिंदी में अनुवाद, ऐसे लिख देंगे नीचे हिंदी में अनुवाद, डैश कर देंगे, नीचे अंडरलाइन कर देनी, फिर आपको लिखना चालू कर देना है। आपको जो अच्छा लगे आप वो लिख सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आपको पूछा गया है, इसका आपको संदर्भ भी लिखना है, तो आप संदर्भ भी लिखेंगे, इसका अनुवाद भी करना है। तो ये जो हमारा पाठ से लिया गया है, ये हमारा पाठ से लिया गया वाराणसी नामक पाठ से। किस पाठ से लिया गया है? वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। जो नीचे वाला ये हमारा लिया गया है भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इसके बाद ये क्वेश्चन आपका आप हिंदी में अनुवाद कर देंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर आप अपनी बोर्ड परीक्षा की कॉपी में डालेंगे, आपकी बोर्ड की कॉपी है या आप यहाँ पर प्रश्न संख्या नंबर फोर डालेंगे। फिर आपको यहाँ पे हिंट लिखना होगा, फिर आपको हिंट में आपको उत्तरम डॉट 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 संतति लिख देना होगा। फिर आपको यहाँ नीचे लिखना होगा संदर्भ, उसको आपको संदर्भ में यहाँ पे कर देनी है। फिर आपको नीचे लिखना होगा हिंदी में अनुवाद, डैश करके नीचे अंडरलाइन करेंगे, आप हिंदी में अनुवाद कर देंगे। ऐसा आप सेकंड पेज पर पहुँच जाए तो सेकंड पेज पर लगातार करते रहेंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पता करना कि हमारा ये जो पद्यांश है किस पार्ट से लिया गया है। तो यहाँ पर जो हमारा ये पार्ट किस पार्ट से लिया गया है, ये हमारा लिया गया वीरा वीरेण पूज्यते। किस नाम से लिया गया है? वीरा वीरेण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है। इसके बाद जो नीचे वाला है ये हमारा किस पाठ से लिया गया है? ये हमारा लिया गया है जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। तो आपको ऐसे जो इसको आपको संदर्भ लिखना होगा, आपको लिखना होगा उपरोक्त जो हमारा जो हमारा गद्यांश है प्रस्तुत, आपको क्या लिखना, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के वीरा बूढ़े वीरा वीरेण पूजते नामक पाठ से लिया गया है। अथवा में आप लिख देंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के हिंदी के जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। बस आपको इतना ही लिख देना है। फिर आप इसका हल कर देंगे। फिर आपको यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर आपके अपने बोर्ड की कॉपी में क्वेश्चन नंबर फाइव डालेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी लाइनिंग खिंची होगी, यहाँ पर प्रश्न संख्या फाइव लिखेंगे। फिर आपको अपने जिला के अनुसार आप अपना खंडकाप करेंगे और खंडकाप आपको विथ हेडिंग डालकर करना होगा, यानी कि आपको विदाउट हेडिंग नहीं करना है, आपको विथ हेडिंग डालकर ही करना होगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, सॉरी लास्ट क्वेश्चन नहीं, यहाँ पर आपको जीवन परिचय मिल गया। जीवन परिचय यहाँ पर आपको सेम वही वे करना होगा जैसा हम पहले बता चुके हैं। प्रश्न संख्या नंबर छः डालेंगे, जिसको आपको जीवन परिचय लिखना है उसका नाम बीच में लिखेंगे। फिर आपको विथ हेडिंग लगभग लिखना होगा, विथ हेडिंग लिखना होगा। यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको जो यहाँ पर जीवन परिचय लगभग आपको दो पेज का जीवन परिचय लिखना ही पड़ेगा। इसके बाद आपको जिस पर आप जीवन परिचय लिखना चाहेंगे उसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, आपको किस पर यहाँ पर जीवन परिचय आपने तैयार किया है। इसके बाद हमारा पद्यांश से भी यहाँ पर पूछा जाता है कि पद्यांश से आपको सेम उसी तरीके से अपनी बोर्ड परीक्षा की कॉपी की लाइन खींची होगी। यहाँ पर आप डालेंगे छः का खा डालेंगे, आप उसका जिसका लिखेंगे उसका नाम बीच में रखेंगे, फिर आप विथ हेडिंग डालकर लिखेंगे, यानी हेडिंग बनाकर ही लिखना होगा। लगभग आपको दो पेज का आंसर लिखना होगा। और साथ साथ में आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे आप इनमें से किसका जीवन परिचय लिखना चाहेंगे, उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन आपको अपनी पाठ्य पुस्तक के कंठस्थ कोई एक श्लोक यहाँ पर लिखना होगा जो इस पेपर में ना आया हो। तो बात खुद आपको बात ध्यान रखनी है, जो हमारा इस प्रश्न पत्र में ना आया तो आप कोई जो श्लोक जरूर याद करेंगे, जो आपने श्लोक याद किया है उसका आप मुझे कमेंट बॉक्स में पाठ का नाम जरूर यहाँ पर कमेंट करेंगे।
इसके बाद हमारा question number eight, question number eight में आपको कोई दो आपको प्रश्न करने, यानी आपकी आपकी बोर्ड कॉपी है, आप प्रश्न संख्या नंबर आठ लिखेंगे, फर्स्ट नंबर लिखेंगे, सेकंड नंबर, आप बस आपको उत्तर ही लिख देने हैं। तो यहाँ पर जो हमारा कह रहा है ज्ञानम कुत्र संभवति, तो यहाँ पर हमारा इसका आंसर क्या होगा, ज्ञान कुत्र संभव संभवति। तो हमारा इसका आंसर क्या होगा, हमारा इसका आंसर होगा ज्ञान सर्वत्र संभवति। तो हमारा इसका आंसर नंबर क्या होगा, कुत्र की जगह क्या लिखेंगे, सर्वत्र। क्या लिखेंगे, सर्वत्र हमारा इसका आंसर होगा। इसके बाद कह रहा है भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो आप इसका आंसर क्या लिखेंगे, भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति यत् विश्वस्य सृष्टा ईश्वरः एका एवं। तो आप इसका आंसर थोड़ा बड़ा है, इसका लिखने का प्रयास नहीं करेंगे। जहाँ पर कह रहा है कुत्र मरणम मंगलम भवति, यहाँ पर हमारा इसका आंसर होगा वाराणसी मरणम मंगलम भवति। यहाँ जहाँ पर कुत्र लिखा है आपको यहाँ पर क्या लिख देना होगा, वाराणसी, वाराणसी आपका इसका आंसर होगा वाराणसी। यहाँ पर आपको कुत्र की जगह क्या लिखना होगा, यहाँ पर लिखना लिखना होगा सर्वत्र। क्या लिखना होगा, सर्वत्र। तो आपको दो करने होंगे, तो अब दो हमारे काफ़ी ईजी हैं, तो आप इन्हीं को करने का प्रयास करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि चंद्रशेखर का आसीत, तो यहाँ पर लिखें चंद्रशेखर प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्ता आसीत, इसका आंसर हमारा इतना हो जाएगा। इसके बाद last answer question number nine is a very important question, इसको आपको ध्यान रखना है। ये हमारा क्वेश्चन नौ नंबर का क्वेश्चन है, तो आपको इसको काफ़ी ढंग से लिखना होगा ताकि आपको नाइन में कम से कम एट मार्क्स तो मिल ही जाएं। यहाँ पर आपको कैसे लिखना है, सबसे पहले आपको अपने बोर्ड परीक्षा की कॉपी खोलनी है अंडरलाइन वाली। यहाँ पर आपको डालना है प्रश्न संख्या नंबर जो कि नाइन आप डाल देंगे। फिर आपको जिस पर आपको ऐसे लिखना होगा उसका आप नाम बीचों बीच लिखेंगे, ठीक है, इतना काम आपको करना होगा। फिर आप यहाँ पर डालेंगे रूपरेखा, क्या लिखेंगे, रूपरेखा। यहाँ पर आपको सबसे पहले सभी जो आप जैसे कि यहाँ पर हम यहाँ पर लिखना चाहेंगे क्या, वृक्षारोपण। किस पर ऐसे लिखना चाहेंगे, वृक्षारोपण। तो हम क्या करेंगे, हम अपनी बोर्ड परीक्षा की कॉपी खोलेंगे, ये हमारी कॉपी है, हम यहाँ पर प्रश्न संख्या नंबर नाइन डाल देंगे, अंडरलाइन नीचे कर देंगे, यहाँ पर नीचे लिख देंगे वृक्षारोपण, ठीक है। यहाँ हेडिंग डालेंगे हम रूपरेखा। फिर हेडिंग डालेंगे हम सबसे पहले कि वृक्ष से हमें क्या क्या लाभ है। यहाँ पे हम लिखेंगे पहले संतुलित वातावरण का निर्माण, फिर आप लिखेंगे वर्षा कराने में सहायक, फिर आप हेडिंग नंबर थर्ड लिखेंगे शुद्ध ऑक्सीजन का मिलना, फिर आप क्वेश्चन नंबर फोर्थ नीचे हेडिंग बनाकर लिखेंगे, आप फोर में लिखेंगे, फोर्थ में आपको एक हेडिंग अपने तरफ से बना के लिखनी होगी, जैसे कि आप लिख सकते हैं यहाँ पर ईंधन की मात्रा में बढ़ोतरी, अपने आपने लाभ लिख दिए हैं। फिर आपको यहाँ पर निगेटिव इसकी बात लिखनी होगी, जैसे कि आप जैसे कि जैसे कि आपको निगेटिव को ये एक बात लिखनी होगी, पांच आपको हेडिंग बना बना लेनी होगी। फिर आपको क्या करना होगा, फिर आपको एक एक हेडिंग करके सभी पर, जैसे हमारी हेडिंग पहली क्या थी, संतुलित संतुलित वातावरण का निर्माण, तो डैश करेंगे, अंडरलाइन करेंगे, फिर आपको उसके बारे में लिखना चालू कर देना। लगभग आपको तीन पेज का ऐसे ऐसे लिखना होगा। कितने पेज का? तीन पेज का ऐसे लिखना होगा। जिन छात्रों की राइटिंग तेज है वो साढ़े तीन का भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको करना होगा। तो यहाँ पर आपके कोई भी नंबर नहीं काटेगा, आपको नौ में आठ नंबर कंफर्म मिल जाएंगे, इस बात की गारंटी है। तो आप जैसा मैंने बताया आप ऐसा पेपर करते हैं तो यहाँ पर आपके कोई नंबर कटने के चांस नहीं बढ़ते हैं। आप अपने प्रत्येक क्वेश्चन के जब आपका क्वेश्चन खत्म हो जाए तो आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं। तो ये हमारा आज का पेपर था, आपको किस तरीके से लिखना है इसे मैंने प्रत्येक तरीके से बता दिया। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कि आप सभी लोगों को जय हिंद।